नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं मेरा डेली का राशिफल। बात करेंगे हम लोग कल के बारे में, जो कि होगा चार तारीख। एक सभी बारह राशियों के लिए चार तारीख का दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरुआत करते हैं कल की राशिफल की। मेष राशि वालों का कल कैसा रहेगा मैं आपको बताने जा रहा हूं। प्रॉपर्टी से लाभ मिलने के कुछ संकेत यहाँ मिलते हुए चल रहे हैं और लोगों के एक्सपीरियंस से आपको फायदा हो सकता है। अगर मैं अदर वर्ड्स में कहूँ तो अगर आप किसी एक एक्सपीरियंस पर्सन की सलाह लेकर कोई काम करेंगे तो नतीजे आपको बेहतर मिलने की पूरी उम्मीद दिख रही है। आपके साथ कल जो आपके सहकर्मी हैं, यानी कि जो साथ में काम करते हैं, वो भी आपकी कल हेल्प करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर दिन काफ़ी अच्छा है। गुलाबी रंग का इस्तेमाल करें और अंक छः का इस्तेमाल करें। दोपहर के बाद का टाइम काफ़ी आपका अच्छा बीतेगा। अब वृषभ राशि की अगर बात करूं तो इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। पैसे बचाने की कोशिश आप कल करेंगे तो वो आपके लिए सार्थक होते हुए दिखाई दे रही है। कुछ एंटरटेनमेंट के भी कुछ संसाधन आप जुटाने की कोशिश करेंगे। इच्छाएं पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। रंग रहेगा पीला और अंक रहेगा तीन। शाम का समय काफ़ी अच्छा व्यतीत होने हो, होगा। बात कर लेते हैं जैमिनी वालों की। थोड़ा सा संयम बरतें अपनी वाणी के अंदर, किसी से फालतू के आर्गूमेंट्स में ना पड़ें, किसी के क्लेश में अपनी सलाह ना दें, नहीं तो आपको ही प्रॉब्लम हो सकती है। कहने का तात्पर्य यह है कि किसी के पचड़े में अपनी टांग ना फंसाएं। किसी पार्टी इत्यादि में जाने का मौका मिल सकता है। टीम वर्क से भी फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। रंग रहेगा सफेद, अंक रहेगा दो। सुबह का समय आपके लिए काफी अच्छा है। कर्क राशि की अगर बात करूं तो थोड़े रोमांटिक मूड में कल आप दिखाई दे रहे हैं। लव लाइफ आपकी काफ़ी अच्छी दिख रही है और अपने रिश्तों को भी आप काफ़ी ईमानदारी के साथ निभा रहे हैं। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कल उनका मन काफ़ी अच्छा लगेगा और हो सकता है जो चीज़ समझने में उन्हें दिक्कत आ रही थी वो चीज़ उन्हें अब समझने में आसान लगे। नौकरी में भी कुछ नए अवसर मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। रंग रहेगा नीला, अंक रहेगा आठ। सुबह का समय आपके लिए अच्छा है। बात कर लेते हैं हम लोग सिंह राशि वालों का कैसा रहने वाला है कल का दिन। अगर आप अपने लव ऑफ पार्टनर्स के साथ कल घूमने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो वो, वो प्रोग्राम आपका काफ़ी अच्छा बनता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और ये प्रोग्राम मुझे लगता है बहुत ही सडन बनेगा, बहुत अच्छा अचानक बनेगा। हालांकि फाइनेंस के प्रेशर अभी भी चल रहे हैं और मेहनत जितनी आप करेंगे उतना ही आपको फल मिलेगा।
मल्टी कलर स्कल इस्तेमाल कीजिए आप, काफ़ी अच्छा रहेगा। अंक रहेगा सात और शाम का समय आपके लिए अच्छा रहेगा। कन्या राशि की अगर बात करूं, पैसा खर्च होने का योग है। हालांकि पढ़ाई लिखाई यानी कि स्टडी में आपका मन लगता हुआ दिखाई दे रहा है और फ़ोन कल किसी ऐसे पर्सन का आ सकता है जिसने काफ़ी टाइम से आपसे बात ना की हो। सोच समझकर कहीं पर इन्वेस्टमेंट करें। रंग रहेगा सफ़ेद, अंक रहेगा दो। तुला राशि वालों की अगर बात करूं तो पैसे की परेशानी थोड़ी सी चलती रही, जो चल रही थी वो थोड़े दबाव अब कम होंगे। गाड़ी खरीदने का अगर योग है आपका कल तो गाड़ी आप खरीद सकते हैं। हालांकि हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आपकी हल होती हुई दिखाई दे रही हैं। बिजनेस में फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो फाइनेंशियली भी कल ठीक है और फिजिकली भी ठीक है। एंजॉय कीजिएगा दिन को। रंग रहेगा पीला, अंक रहेगा तीन और शाम का समय आपके लिए भी अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि वालों की बात करूं तो मेहनत ही आपको आगे लेकर जाएगी। कुछ नए दोस्त बनने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी नए काम पे आप कार्य शुरू कर सकते हैं और अपने घर में भी आपका माहौल कल अच्छा रहेगा। रंग रहेगा गुलाबी, अंक रहेगा छः और दोपहर के बाद का टाइम काफ़ी ठीक है। धनु राशि की बात करूं तो अगर आप पॉलिटिक्स में हैं तो आपकी कुछ चीज़ें यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही हैं। किसी एक्सपीरियंस पर्सन से आपकी मुलाकात होती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि आपको खाने पीने पर थोड़ी सावधानी बरतनी चाहिए। प्रॉपर्टी के भी मसले हल होते हुए कल दिखाई दे रहे हैं। रंग रहेगा लाल, अंक रहेगा नौ। अब हम बात कर लेते हैं मकर राशि की। कुछ अगर आर्गूमेंट्स आपके चल रहे थे या किसी से मनमुटाव अगर आपका चल रहा था तो वो अब हल होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि बुजुर्गों की, ओल्ड मैन की या घर में अगर दादा दादी हैं या नाना नानी हैं तो उनकी हेल्थ से रिलेटेड कुछ चिंता आपको रह सकती है। हालांकि क्लैरिटी ऑफ थॉट्स कल आते हुए दिखाई दे रहे हैं। रंग रहेगा हरा और अंक रहेगा पाँच। सुबह का टाइम आपके लिए अच्छा है। कुंभ राशि वालों की बात अगर करूं तो खान पान पर ध्यान दें और बाहर के खाने से बचें और अपने ऑफिस में बहुत ध्यान से किसी भी चीज़ को हैंडल करें। मतलब अगर कोई सिग्नेचर आपको करना है लीगल पे तो थोड़ा सा ध्यान रखें। पुराने झगड़े निपटाने का प्रयास करें, अपने पुराने दोस्तों से मिलने का प्रयास करें। रंग रहेगा हरा, अंक रहेगा पाँच। सुबह का टाइम काफ़ी अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। तो लव मैटर्स के लिए दिन अच्छा है, शांति रहेगी, मेंटल पीस रहेगा। कुछ कुछ अड़चने आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपकी वो प्रॉब्लम्स भी सॉल्व होती जाएंगी। अंक रहेगा नौ, रंग रहेगा लाल और दोपहर के बाद का समय आपके लिए अच्छा है। तो दोस्तों ये तो करी मैंने चार तारीख के लोगों की बात। ये सभी राशियों पर क्या होगा असर। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप bhatnagarabhi2411@gmail.com पर या nine four double one eight four eight five zero eight triple nine six two three eight two five three या eight one zero seven zero nine five seven nine two पर हमें सिर्फ व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपके सामने मैंने क्लियर कट लिख के लगा दिया है कि सिर्फ व्हाट्सएप करें, कॉल ना करें। और जितने भी एनालिसिस हैं, चाहे वो कुंडली के हों, चाहे वो विशेष पूजा करवाएं, तो वो सभी जो हैं वो अब पेड हैं। उसके लिए निश्चित धनराशि आपको देनी होगी और कुछ समय हमें देना होगा। एटलीस्ट आप हमें एक दिन ज़रूर दें जिससे हम उसको पूरी तरह से एनालाइज कर पाएँ। सब्सक्राइब कीजिएगा आज ही चैनल को और इस तरह मेरे साथ बने रहिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर करें इस वीडियो को अभी।